हलो दोस्तों वेलकम बेक टो आप चनल के अफिनिटी तो दोस्तों तेजपूर उनिवर्सिटी जो हमारा अंति आसाम का एक संटर उनिवर्सिटी है तो इसका एडमिशन प्रोसेश सीवीटी पीजी के थ्रू तेजपूर उनिवर्सिटी जो आपका एडमिशन प्रोसेश है वो स्टार्ट हो चुका है सीवीटी पीजी का जो रेक्स्टिशन है आपका रेजल्ट पाबलेश्ट होने के बाद इंडिविज्विज्वीजल यह हार एक संटर उनिवर्सिटी अप यहां पर दोस्तों आसनी से देख सकते हैं ठीक है जो तेजपूर उनिवर्सिटी का एडमिशन प्रोसेश त्रू सीवीटी पीजी स्कोर तो वो स्टार्ट हो चुका है ठीक है तो एप्लिकेशन प्रोसेश जो है वो 26 तारिक से स्टार्ट हुआ है ठीक है और लास्ट एट एक्स्टेंड भी कर दिया सकता है बट यह मान के चलो कि 9 अक्टोबर आपका लास्ट एप्लिकेशन है तो उससे पहले आप एप्लाई करिए जा एप्लाई करने के लिए आपको यहां पर जो एप्लाई ऑनलाइन है उस लिंक पर क्लिक करना होगा मैं इस एप्लिकेशन का ल लगेगा ठीक है दोस्तों तो यह एप्लिकेशन पॉलिसी है आपको कितना पार सेमिस्टर कितना फीज देना होगा वह भी मैं आपको बताते जाओंगा धिरेदेशन ठीक है यहां पर आप दोस्तों रिजार्बेशन पॉलिसी देख सकते हैं जो स्पूर्ट्स कोटा में है वह उसके लिए अप्टू 5% एप्टूब्ट सीड्स रिसाप्ट है ठीक है दोस्तों तो चलिए मैं आपको वह जो इलिजबिल्टे क्राइटेरिया और जो जो फी स्टक्चर है तेजपूर उनिवर्सिटी के उसकी दरब मैं ले जाता हूं और दोस्तों मैं इस वीडियो मे आपको तेजपूर उनिवर्सिटी में एक छोटा सा रिव्यू दूँगा फॉर केमिस्टर डिपर्मेंट का मैं एक छोटा सा रिव्यू भी दे दूँगा ठीक है तो आप यहापर देख सकते हैं जो आपका पीजी जितने भी कोर्स है पीजी पोक्स ग्लाजुएट की ठीक आपको 15,443 करके अपसे लिया जाएगा ठीक है तो आपका एप्रॉक्सिमेली 15 के आपकी फार सिमिस्टर फीज रहेगी ओके पॉर्दा एमिस्टी स्टूडेंट अगर हम मैं बात करूँ बील्ड स्टूडेंट के लिए वो भी यहापर दिया हुआ है ललम के लिए ठीक है के लिए बीजी डिप्लोमा के लिए वो भी दोस्तों यहाप दिया हुआ है ठीक है और एक बात दोस्तों जो इससी इस्टी स्टूडेंट है उनके लिए होस्टेल रेल्ड होस्टेल जो रेंड होका वो पर सेमिस्टर आप यह पार देख सकते हैं 675 डुपीस एक्स्टेंट कर दिया जाएगा ठीक है मतलब यह पैसे आपको नहीं देना पड़ेगा सिक्सक्राइब कर बात करूं तो आप यहां पर दोस्तों साब देख सकते हैं जो आपका पीजी कुपी 25 वहा था कि अपकी जैज्वेसर में मिनिमाम 55% मार्क इन केमिस्ट्री और और सिंकेमिस्ट्री 60 वर्षन मार्क और एक्वेलंट मार्क इन एग्रिगेट ओवररल आपकी 60 पर सिंकेमिस्ट्री में आपकी 65 वर्षन मार्क होना चाहिए थीग किर यह फिर और एक बात यहां पर कह दिया है कि candidate should have आपकी सारे candidate को physics या math आपकी subsidiary subject या पर past subject होना चाहिए graduation में मतलब graduation में आपकी physics या फिर math है तभी आप chemistry में chemistry के लिए apply कर सकते हैं chemistry के लिए तेजबी university में ठीक है तो यह पर और एक बात मेंशिट करते हैं कि relaxation of five percent marks equivalent grade अर्थाथ अपकी ACHD के NPWD के लिए 50 percent marks होना चाहिए श्रक्वाश्य chemistry में और overall 55 percent marks अपकी होना चाहिए ACHD के लिए and general student के लिए और EW student के लिए 55 percent marks होना चाहिए chemistry में and 60 percent marks overall ठीक है यह था eligible the category अब अगर admission करते वक्त अगर कोई problem होता है problem आप करते वक्त तो आप कैसे उनको approach करेंगे अपके contact details में आपको दिखा दिखा देता हूं दोस्तों admission करते वक्त अगर कोई दिख्कत आती है तो आप उन लोगों को यहाँ पर जो अपनी जो email ID दिया हुआ है इस email ID पर contact कर सकते हैं या फिर जो आपका mobile number दिया हुआ है इस mobile number पर भी call कर सकते हैं नौ से साड़े पाच तक ठीक है तो अब मैं आपको इस तीजपूर उनिवर्सिटी के जो chemistry department है उसका एक छोटा सा review हो देंगा कि क्या है देखो जो आसाम का यह तीजपूर उनिवर्सिटी है यह बहुती आसाम के लिए अच्छा उनिवर्सिटी है तो जो जो आसाम के student है जो जो नौर्थ बले इंडियान students के लिए मैं कहूंगा कि आप वहाँ पर मत जाओ क्योंकि डिस्टेंस वहुत जादा है और जाकर मतलब आप जितना सब्सक्राइब कर रहे हो उतना आपको profit नहीं मिलेगा ठीक है तो नौर्थ बले स्ट्विट जा सकते हो और साउथ बले स्ट्विट उतना ट्राविल करके मज़ए अगर कहीं पर भी एड़ी से नहीं मिला तो आप जा सकते हो ठीक है तो दोस्तो देजपूर उनिवर्सिटी की जो केमिस्ट्र डिपर्टमन की रिव्यू के अगर हम बात करें तो यहां का जो केमिस्ट्र डिपर्टमन्ट है बहुत अच्छा है ठीक है वह मैं आपको क्यूं है वह मैं दिरे दिरे आपको बात आ जाओंगा ठीक है तो दोस्तो तो अगर हम किसी उनिवर्सिटी आच्छा है या बुरा है पहले जो हम देखते हैं कि उनका फेकल्टी कैसा है ठीक है वह पर रिसार्ट कैसे होता है ठीक है और वह पढ़ाया कैसे जाता है वह उस उनिवर्सिटी के स्टुडेंट से हमें पता चलेगा बट जो हमारे प्राइम तो यहां पर कितना सारा कॉर्स ओफर के जाता है वह आप आसानी से यहां पर दोस्तों देख सकते हैं ठीके तो आप देख सकते हैं दोस्तों की यह तेजपू उनिवर्सिटी है यह PhD इन सेमिकल सेंट सोफर करता है MSC integrated MSC एंड यहां पर अगर लैब की अगर हम बात करें तो आप यहां पर दोस्तों आसन से देख सकते हैं कि यहां पर 17 रिसार्च लाव है ठीक है सेवेंटीन रिसार्च लाव है तो मतलब यह इनुवेर्सिटी रिसार्च के लिए बहुत ही अच्छा है और MSC के लिए अच्छा है तो अगर मैं फेकल्टी की बात करें तो इक्वीट्मेट्स का सेकल्टी बहुत जादा है ठीक है तो वह फेकल्टी मैं आपको दिखाता हूं सब्सक्राइब कि मैं स zł省 के लिए वढ़िक सबस्दों डार याज थे проблема के लिए नेगा जहके नैनो कॉम्टिसन के लिए यह आपका पॉलीमर के लिए अपके लिए पोफुत्राइब्टीसिक्टी थे के लिए कंप्रोП्यमों के निए लिए झ्क जो हुआ का इच्छ श् बेटरी के सेल्स के लिए काम करता है इसा चीव जिएक उठ पॉल्वेरा आप याप देख सकते हैं पंकच बारली हुं यहां पर जो है डॉल केवकिल के लिए काम करता है क्रिस्ट्ल ली निया रिंग लिए जो काम करता है तो यह पर molecular engineering medicinal chemistry के लिए एक faculty है रिक और हमेश्चम अब फ्यक्ति के लिए तो आप यह पर देख सकते है लागब को योगशे नाइन टेंव तरेंटल हांचिन फंचेजी के लिए थ cloud आप यह दोस्तों देख सकते हैं 19 तो बहुत जादा वेकल्टी है तो मैं आप सब्सक्राइब करूंगा कि आप जा सकते हैं यहां का रिसर्च पेकल्टी बहुत अस्ता है और यहां का जो एचिमेंट्स है नियरिगेट क्वालिफेड की मैच चेक किया हूं तो वह भी यहां का एचिमेंट्स अच्छा है अगर म सब्सक्राइब कर सकते हैं तो यह सब अच्छाए उडंडी और श्र काइछ सकते हैं स्टुड्हां पर आप यहां पर देख सकते हैं यहांände लोगों ने आपर campus भी हो सकता है मतलब placements यहां का होता है आप यह अपर देख सकते हैं और कौन-कौन सा वीडियो अगर वीडियो अच्छे लगा तो दोस्तों के सब्सक्राइब कर दोना थेंको दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में